हलो दोस्तो वेलकम टो मिसल क्लासेज दोस्तो आज हम लोग देखने वाले हैं BBMKU University and BBU University में जो semester 6 के आपके exam होने वाले हैं इसमें किस परकार से आपसे objective type के question पूछी जाने वाले हैं इससे related आज हम लोग इस वीडियो में बहुत ही आची तरह से Adsים करने वाले हैं तो जो जो candidate जिसमें से हम लोग हार एक paper पे 20 important question को Dasies किये थे वह आप description पर link दिया वा है वहाँ से जाकर आप आची तरह से देख सकते हैं तो DS20 यह हैं जो हम लोग डिस्स करने वाले हैं वह है is POLITICAL Science senior paper DSC paper 3 इससे वीडियो में बहुत ही important होने वाला है इस वीडियो के बिल्कुल आप लोग skip ना करें और वीडियो के प्लीज करके आन तक देखेंगे क्योंकि most important question में बताने वाला हूँ तो चलिए बिना देर के हम लोग कोशन के रमूब करते हैं डियस्टो एंड वीडियो के बिल्कुल skip ना करें क्योंकि बहुत सर ऐसा student है जो वीडियो के skip करके देखते हैं और जब exam देकर आते तो comment करते कि सर आप जो बताए वह नहीं आया है तो डियस्टो एंड बिल्कुल आ अब लोग को बनाने प्रोभाइड करने के लिए तैयार हूं तो डियस्टो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे पहला कोशन आपके सामने है कि बिदेश निति के मुख्यों मौलिक उदेश से क्या है जो बिदेश निति है इसके मौलिक उदेश से क्या होना चाहिए तो इसक इस तरह से रिपीट करके exam में कोशन पूछू जाते हैं तो डियस्टो निए आप लोग बिलकूल वीडियो के Skype ना करें और जाधस ज्याथ आपने दोस्तों को सेर करें अब वीडियो पर नहें आ, तो वीडियो को पहले subscribe करे, लाइक करें और जाधस ज्याथ आपने दोस्त आगला कुशेन चलते हैं फेर समय नवादी का अवरोध करना संधियों की निती का पालन करना अमानों अधिकार का समर्थन करना इस प्रक्रत्र जो राइट अंसर हो जागा अगला कुशन क्यों चलते हैं नक्षकास सेने मौस्ट इंपोर्टन कौशन रूसी विदेशनति के निरमता यानि जनक कोन है। जो रूसी विदेशनति है। उनका जनक किसे माने जाते है। तो इसका जो जनक होगे, Most Important Question है, Boris Yottsin . क्या होजागा , Boris Yottsin. Most Important Question, Question No.5 के और Most Important है. Question No.5 है। Question है, क्या है क्या है, जो Pristiteh है क्या है।ост इसका जो right answer होना चाहिए पुर्ण आधिकार क्या नो चाहिए option number B इनका right answer हो जागा then अगला question क्यों चलते हैं next question है question है आपके पास कि डिगल की आवधी क्या थी जो डिगल की यूद्ध है उसकी आवधी क्या है तो इसका आवधी याद रखेगा then अगला question क्यों चलते हैं next question है आपके पास वर्तमान में फ्रांस के राष्टपती कोन है जो वर्तमान समय में present time पे अभी फ्रांस के राष्टपती कोन है तो याद रखेगा then अगला question के और चलते हैं भारत और चीन के बिच किये गए थे अगला question के और move करते हैं अगला question आपके समने हनर टोटा पोस्ट पोस्टर अवचारिक रूप से स्रिलांका द्वारा चीनी फार्मों को पट्टे पर कितने वर्स के लिए सोंपा गया था तो याद रखेगा 99 वर्स के लिए डेस्ट्र इसका जो राइट एंसर हो जाएगा 99 वर्स most important question है option पर नहीं दिख रहे हैं इनमें से कोई नहीं होगा याद रखेगा 99 वर्स के लिए दिये गए थे अगला जो question है question number 10 है आपके पास कि चीनी विदेश निती के साधन क्या है डेस्ट्र अगर आप लोग चार है किसा डेस्टी पेपर में डेस्टी पेपर 4 में किस प्रकार से question पूशे जाएंगे तो डेस्ट्र आप लोग कमेंड़ वक्षन जरूर बताएं मैं उनके भी आरे में भी बताने वाला हो कि किस प्रकार से long question, short question, objective type के question पूशे जाएंगे आपसे वो भी मैं बताने वाला हो तो कमेंड़ वक्षन बिल्कुल लाइक करें क्योंकि आप लोग के लिए हमारे पूरे टीम बहुत मेहनत कर रहें तो एक लाइक आप लोग जरूर कर देंगे और एक सेर जरूर किजिएगा question है चीनी बिदेस्टी के साधन है तो चीनी बिदेस्टी के जो साधन है यूद और आहिंसा communist परचार द किस्तस करने वाले हैं तो नेक्ष्ट वीडियो मिलते हैं इसी के साथ जय हींद जय भारत बंदे महत्रव